तो अभी करेंगे फ्राइड प्रॉब्लम कैल्कुलेट को एफिशन रवेरियेशन दे दिया है यह तो यहां पर लिखते हैं यह नहीं दिया है तो हमको डिफरेंट मेथाड उस करना पड़ेगा तो पहले सब्मेशन अब एक सान निकालते यानि यह पूरा को एड करना है यह तो आएगा 540 ओके यह आएगा 540 तो इसके बाद क्या करना है यह आगया इसके बाद यह कॉलम नहीं दिया है इसके बाद इछे हम डिफरेंट मेथाड उस करेंगे यह आएगा एक साय मायनेश एक्स बार इसके बाद एक साय मायनेश एक्स बार दोल स्कूर यह कॉलम लेना है ठीक है अधी तो पहले एक बार निखालते हैं ठीक के तो एक बार जो को तो नशेए अपॉन एन तो यह यह हमने कल्केल के आड़ किया तो या फार पॉर्टी यूब तो एन का वाल्यू है तो यह सिक्स में जाएगा तो यह कट करेंगे तो क्या आई गई तो यह 90 मिला एक्स बार तो यह बारेगा 85-90 एक्स बार 90 इसको लिखना है तो यह बारेगा 91-90 96-90, 88-90, 98-90, 82-90 तो ऐचे निकालना है इसका ठीक है तो हमारा एक्ट बार आया 90 ठीक है तो एक्ट बार आया 90 और यह था 6 तो अभी यह कॉलन क्याल्कुलेट करना है हमको ठीक है तो तो इसका क्या आएगा इसका आएगा कमाइनज 5 राइट इसका मैन अच्पाइगा इसका बनाई गर इसका 6 जा इसका मैनस टू आए गए इसका रिटा आएगा इसका मैनस एक खुलम हो गया अभी मैंस एक साइम एक बाद कर्यानिंससकाश कॉर्क्र एक तो इसका करना है मैनच फ्यक्टेंट deben प्रस्कार दो एक मानसों प्रस्केघ्रा तो इसके बाद क्या करना है इसका संब्सक्राइब आयानि कि सम्मेशन आप एक साह मैने एक आपस बार इदू कुट या इसको एड करना है ठीक है वन को यतर लिगते हैं तो इसको तारे को फ्लस करना है यह सारे को हम एड़ करना है एड़ करेंग तो एक वाल्य आएगा तो आएगा 194 ठीक है सब्मेशन एक साइज स्क्वार है तो इसका 194 आए गए तो आभी फार्मॉला पर जाते हैं डिरेक्ली वेरियंस निकालते हैं और यह पूट करके सब्सक्राइब करते हैं ठीक है तो इसको इसका मिला था हमको 194 194 डिवाड़ वे न है यह एंका वैलू 6 है तो 6 इसको डिवाइट करो ठीक है डिवाइट करने पाद एक वाल्य आएगा वाएगा 32.33 आएगा ठीक है इसके बाद अब को स्टांडर्ड डिवेशन निकालने थांडर्ड डिवेशन सिग्मा ताइडिवेरियंस ओफ एग्स यह आएगा अंडर रूट 32.33 तो अब यह कैसे निकालना है मैं बताऊंगा यह सड अच्छी तरह देख लो ठीक है वो कैसे निकालना है बताऊंगा देखो तो मैंने यह सब लिखा है एक बार मेरा थाना एंटी एंट सिक से वेरियंस एक साथा था थाटी टू पॉइंट पॉइंट टिवेशन रूट में है तो इसको मैं सॉल कर रहा हूं देखो तो पहले एंटी लॉग लेना है एंटी लॉग फिर लॉग फिर रूट 32.33 ऐसे लि लॉग इसके बाद लॉग को अब लॉग करें है São T 2-1 कंबल सरे 1. तो पहले लिखना है 1. यह 1. लिखना है उसके बाद यह नमबर को इदर लिखो 32 और इदर लिखो और इदर लिखो अभी लॉक टेबल में 32 में कहा रहे देखो एड थर्ड कॉलम पर जाओ 3rd column पर यहां पर क्या आ रहे देखना है ठीक है वह पर देखते हैं 32 and 3 पर देखते हैं तो कि स्टुडेंट तो हम जाएंगे logbook में जाते हैं ठीक है logbook में यहां पर जाना है 32 में 32 में जाना है 32 लोग बुग में 32 में जाना है 32 में एमको जाना है 3rd place इस फाइड प्लेट में जाना है इसके लिए में डिफ्रेंस में जाना है में डिफ्रेंस में कि इदर जाना है हमको मिन डिफरेंट में जाना है थौर्ड प्लेट में मिन डिफरेंट में थौर्ड पर जाना है थ्री पर क्या आएगा देखना है ठीक है 32 के लाइन पर देखना है यह लाइन पर देखेंगे तो तुमको 4 आएगा ठीक है यह आएगा 5096 तो अभी लॉग निकाला हमने तो अभी यह बाकी है तो बाकी है तो डिवाइट करना पड़ेगा 1.5096 डिवाइट बेट टू करते हैं यह आएगा 0.7 फिर आएगा 5 इसके बाइद यहां पर 24 इसके बाद 8 तो इसको यहां पर लिखेंगे ते बनाएगा एंट लॉग और 0.754 ठीक है तो अभी अन्टू लॉग पर जाते हैं यह आया तो अभी अन्टू लॉग पर जाना है एंटू लॉग के लिए पहले इसको सेपरेटली लुखो इसको 0.75 को और 4 को और 8 को और इसके बाद एंटू लॉग में जाओ और टूलक में जाओ एंटू लॉग में जाने के बाद वहां पर 0.75 में देखो क्या आ रहें 0.75 में 4th कॉलम में क्या रहें 5675 आएगा इसके बाद एट बाके उसको में डिफ्रेंस पे देखो एट में क्या रहें टेन आ रहें ठीक है तो इसको दोनोंको आड करना है 5675 प्ल तो यह पर है तो यह तो यहां प्वेड पत्सक्र के सब्सक्राइब हुआ है प्रीछ depends हुछ यह तो यहां पे आएगा पोउंट मीकर वरह的 जो के भूंप ले सकते हैं तो फैन्ते वन डेंगे तो राउल्डों जाएगा तो यह पानेगा approximately आएगा हमारा sigma यह आएगा 5.6 यह जो मान लेंगे 9 यह आएगा ठीक अब इसको clear करते हैं ठीक है तब अबंको क्या find करना है calculate coefficient of variation तो coefficient of variation के formula सब्सक्राइब तो सिग्मा अमने क्यालकुलेट किया था 5.69 डिवाइड़ एक बार हमने क्यालकुलेट किया था 90 मुल्टिप्लाइड बें 100 ठीके तो क्या हो जाएगा अभी यह जो टू जीरो इसके पॉइंट शिफ्ट हो जाएगा आएगा 569 अपॉन ठीके इसको डिवाइड करो और चेक कर लो कैंसर आ रहा है करके यह आएगा 6.32 तो आएगा को एफिशन्ट अब वेरियेशन आएगा 6.32 अब यह आपको समझ नहां रहेगा बहुत है क्यालकुलेशन में दोड़ा कॉंप्लिकेशन आएगा अपको अभी नेक्स प्रॉब्लम अपने अपता में जाएगा।